फ़िल्म की शुरुआत होती है Lisa नाम की एक लड़की को दिखाने से, जो एक सुनसान रास्ते पर कहीं जा रही थी कि तभी अचानक दो गुंडे, जिन्होंने अपने चेहरे ढके हुए थे, वो Lisa को पकड़ लेते हैं और उसे अगवा करके ज़बरदस्ती वैन में डालकर अपने साथ ले जाते हैं। फिर बेहोश करने के बाद उसे एक जेल में ले आए थे, जहाँ के सेल्स बहुत छोटे छोटे थे। और अब जब Lisa को होश आई तो वो खुद को जंजीर से बंधा हुआ पाती है। जंजीर के ज़रिए उसके गले में लोहे का कॉलर पट्टा बांधा हुआ था, यानी कि उसे यहाँ बिल्कुल एक डॉग कुत्ते की तरह बांधा हुआ था। जब इस फ़िल्म का नाम Like Dogs है, क्योंकि कुछ डॉक्टर्स यहाँ पर एक्सपेरिमेंट तजुर्बा कर रहे थे। वो इंसानों को डॉग्स की तरह बाँध कर उनका बर्ताव चेक कर रहे थे और यहाँ उन लोगों के साथ भी बिल्कुल वैसे ही सलूक किया जाएगा जैसे कुत्तों के साथ होता है। अब यहाँ Lisa खुद को पाकर काफ़ी घबरा गई। उसे कुछ समझ नहीं आती कि क्या करूँ। वो जोरों से चिल्लाने लगी और उसके सुनने वाला यहाँ कोई नहीं था। वो जब थोड़ा सा बाहर आई तो उसकी नज़र वहाँ लगी खिड़की पर गई, जहाँ एक आदमी खड़ा हुआ था। वो वैसे तो यहाँ का जेलर था, उसने Lisa पर नज़र रखी हुई थी, पर वो भी उसकी चीख सुनकर अंदर नहीं आता। उसे देखकर Lisa घबरा गई और जल्दी से वापस अंदर आ गई। रो धोकर वहीं लेट जाती है। अब कुछ ही देर में यहाँ एक और आदमी आया जो उसके लिए खाना लाया था, पर हमने देखा कि ये खाना भी इंसानों के खाने का नहीं बल्कि डॉग फ़ूड था, जो खाना कुत्ते खाते हैं। Lisa उस आदमी से भी बात करने की कोशिश करने लगी। वो उससे मदद मांगती है, पर वो उसे हाथ से इशारा करता है कि चुप, बिल्कुल चुप, कोई बात मत करो क्योंकि डॉग्स नहीं बोलते। Lisa कहती है अच्छा मुझे वॉशरूम जाना है, प्लीज़ ले चलिए ना। जिस पर वो आदमी इशारा करके कहता है कि इस सेल में ही तुम्हारा बाथरूम हमने बनाया हुआ है, थोड़ी सी ज़मीन खोदी हुई है, वहाँ कर लो, उसके अलावा तुम यहाँ से कहीं नहीं जा सकती। ये कहकर वो यहाँ से चला गया और Lisa बगैर कुछ खाए ही वहाँ बैठी रहती है। तभी वहाँ की लाइट्स ऑफ़ हो गई और अब Lisa सो जाती है। थोड़ी ही देर में यहाँ एक और आदमी खाना लेकर आया और जब उसने पहली वाली खाने की प्लेट देखी तो वो उसे भी उठाकर वहाँ से ले जाता है और ऐसे ही ये रात उसे भूखा सोना पड़ा। अगले दिन फिर एक लड़की खाना देने आती है, पर इस बार उसने खाने की प्लेट सेल से काफ़ी दूर रखी थी, पर क्योंकि अब Lisa से भूख बर्दाश्त नहीं हो रही थी तो वो खाना खाने का सोचती है, पर क्योंकि प्लेट दूर थी तो वो पैर से प्लेट को अपनी तरफ़ करती है और जल्दी जल्दी खाना खाने लगती है, जैसे उसने पता नहीं कितने दिनों से खाना नहीं खाया। अब तभी उसे एक आदमी की आवाज़ आई जिसे भी इसी कमरे की किसी सेल में बांधा हुआ था और वो मदद के लिए चिल्ला रहा था। अब जब वहाँ की लाइट्स बंद हुई तो Lisa प्लेट को ज़ोर ज़ोर से दीवार पर मारना शुरू कर देती है। साथ ही वो चिल्ला भी रही थी, मदद के लिए पुकार रही थी, लेकिन अचानक उसे चक्कर आए और वो बेहोश हो जाती है क्योंकि उन लोगों ने इस खाने में कुछ मिला दिया था। बेहोशी की हालत में Lisa को सपना आया जिसमें वो अपने एक दोस्त के साथ थी और वो दोनों एक साथ वक्त गुजार रहे थे। अगले दिन Lisa को बिल्डिंग से बाहर मैदान जैसी जगह पर छोड़ दिया जाता है और वहाँ ऐलान किया गया कि अब यहाँ Lisa को चलना है। चारों तरफ़ फेंस लोहे की बाड़ लगी हुई थी। Lisa सोचती है कि मैं फेंस को पार करके उस तरफ़ जाऊँगी और यहाँ से भाग जाऊँगी, लेकिन अब जैसे वो भागना शुरू करती है अचानक उसके गले का पट्टा अपने आप ही कसने लगता है। वो जैसे तैसे फेंस के पास आ गई और अब उसने जैसे फेंस को हाथ लगाया उसमें करंट था जो ज़ोर से Lisa को लग जाता है और वो वहीं गिरकर बेहोश हो जाती है। अगले दिन जब उसे होश आई तो वो खुद को दोबारा अपने सेल में बंधा हुआ पाती है। उसके साथ इस कदर डॉग्स वाला सलूक किया जा रहा था कि ये तो उसे डॉग की तरह ही नहला रही थी। अब Lisa को फिर से कमरे में किसी आदमी की आवाज़ आई। अब पता चलता है कि वो Lisa के साथ वाले सेल में बंधा हुआ है जिसका नाम एडम है, उसे भी Lisa की तरह अगवा करके यहाँ कैद करके रखा गया था। उसके साथ भी डॉग जैसा ही बर्ताव किया जा रहा था। एडम अब Lisa को कहता है कि मैं यहाँ से निकलने का प्लान बना रहा हूँ, जिसके बारे में दिन रात में सोच रहा हूँ। उनकी ये बातें चल ही रही थी कि तभी एक आदमी खाना लेकर आता है और कुत्तों की तरह इनके सामने रख के चला गया। एडम Lisa को खाना खाने से मना करने लगा और कहता है कि मत खाना, क्योंकि इन लोगों ने खाने में नशा मिलाया हुआ है, जिस वजह से या हम बेहोश हो जाते हैं या हमारा दिमाग ठिकाने पर नहीं रहता, हम उल्टी उल्टी हरकतें करते हैं। ये सुनकर Lisa कहती है, भाई जो भी है खाना तो खाना ही पड़ेगा, वरना तो ऐसे हम भूखे मर जाएंगे। जो कहकर वो खाना खाने लगी, पर क्योंकि एडम नहीं खा रहा था इसीलिए एक आदमी करंट वाली रॉड लेकर आता है और दोनों को करंट के झटके लगाने लगा, जिससे वो बेहोश हो जाती है। पर जब इन्हें होश आती है तो वो देखते हैं कि अब हमें थोड़ा करीब बांध दिया है। ये दोनों आपस में बात करने लगे और एक दूसरे को अपने और फैमिलीज के बारे में बताने लगती हैं, जिससे इनका मन थोड़ा हल्का होता है। थोड़ी ही देर में एक आदमी यहाँ खाना लेकर आया, जिसे Lisa खाने लगती है और एडम को भी कहती है कि खा लो, कुछ नहीं होगा, मुझे कुछ हुआ मैं भी तो तुम्हारे सामने ही हूँ ना। जिस पर Lisa की बात मानकर वो भी खाने लगता है। अब जाहिर है इन्हें फिर से नशा होने लगा और ये एक बार फिर बेहोश हो जाती है। अब की बार भी Lisa सपने में अपने एक दूसरे दोस्त को देखती है जिसके भी वो बहुत करीब थी। अब ये सपना देखकर फिर से उसकी आंख खुल जाती है और अब ये देखते हैं कि हम पहले से भी ज्यादा करीब बने हुए हैं, जहाँ अभी काफी पास आकर बातें करने लगे। एडम कहता है कि हमें कैसे भी करके यहाँ से भागना होगा, वरना ये लोग तो हमें डॉग ही बना देंगे। ये सुनकर Lisa जवाब देने उसके काफी पास आ गई, कहती है कि जब तक ये पट्टे हमारे गले में बंधे हैं हम यहाँ से नहीं भाग सकते। अब उनको इतनी पास जेलर देख लेता है, कहने लगा कि तुम दोनों दूर रहो एक दूसरे से, जरा भी टच ना हो, यानी तुम्हारे जिस्म एक दूसरे से जरा भी न लगे। जो सुनकर एडम तो डर की वजह से पीछे हट जाता है, पर Lisa उसे कहती है कि तुम चुप रहो, मैं तुमसे नहीं डरती। ये सुनकर जेलर को Lisa पर गुस्सा आया और वो उसके गले का पट्टा एक्टिवेट कर देता है। पट्टा कसने लगा जिससे उसका गला घुटा और वो फिर से बेहोश हो जाती है। थोड़ी ही देर में Lisa को होश आ गई, जिसके बाद एक लड़की इन्हें यहाँ खाना देने आई। वो रोड से जैसे खाना इनकी तरफ करती है, एडम उस रोड को पकड़ के लड़की को अपनी तरफ करता है, उसे नीचे गिराकर प्लेट से सर पर वार करता है, जिससे वो वहीं बेहोश हो गई। वो लड़की के पास से चाबियां लेकर अपने और Lisa के पट्टे को खोल लेता है, जिसके बाद वो Lisa को कहता है कि उठो चलो यहाँ से भागते हैं। जो सुनकर वो कहती है कि ऐसा मुमकिन नहीं, हम यहाँ से नहीं भाग सकते क्योंकि हर तरफ कैमरास लगे हुए हैं। जिस पर एडम उसकी बात ना मानकर कहता है कि कुछ नहीं होगा, चलो मेरे साथ। और अब वो जैसे Lisa को अपने साथ ले जाने लगा, Lisa ही उसके सर पर प्लेट से हमला कर देती है, जिससे वो बेहोश हो गया। जो करने के बाद वो कैमरास के जरिए अपना कोड वर्ड बोलती है ताकि बाकियों को समझ आ जाए। कहती है पाइनएप्पल पिज्जा, जो सुनकर कुछ डॉक्टर्स यहाँ पर आ गई, जिससे हम ये जान पाते हैं कि असल में Lisa भी एक डॉक्टर ही है जो इस एक्सपेरिमेंट में उनके साथ मिली हुई है। Lisa के दो और साथी भी यहाँ आ जाते हैं, जिनमें से एक सर्जन था और एक लड़की डॉक्टर जो Lisa की दोस्त थी। अब Lisa सर्जन से पूछती है कि तुम आखिर खाने में क्या मिला रहे थे जो मुझे इतने अजीब।
गरीब सपने आया करते थे, जिस पर वो कहता है कि कुछ भी नहीं, मैं तो हमेशा की तरह बस बेहोशी की दवाई ही मिला रहा था। अब उसकी बातों से साफ़ लग रहा था कि वो झूठ बोल रहा है। फिर Lisa कहती है अच्छा छोड़ो इन बातों को और सबसे पहले फेंस का करंट बंद करो, क्योंकि इतनी ज़ोर से मुझे वो लगा था, फ़ौरन बंद करो ताकि मैं अपने मकसद को हासिल कर सकूँ। अब यहाँ हमें ये भी पता चला कि एडम के अलावा वहाँ और भी कई सारे लड़कों को लाया गया था, पर वो अपनी मर्ज़ी से इस एक्सपेरिमेंट का हिस्सा बने थे। उन्हें भी अलग अलग छोटे छोटे सेल्स में बंद किया गया था और ऐसे करने के उन्हें पैसे भी मिल रहे थे, सिवाय एडम की, क्योंकि उसे तो सच में अगवा करके यहाँ लाया गया था और सब कुछ उसकी मर्ज़ी के खिलाफ हो रहा था। असल में Lisa ने कुछ वक्त पहले ही एडम को देखा था, जो पहले ही नज़र में उसे पसंद आ गया था। इसीलिए उसने प्लान किया कि हम क्योंकि एक्सपेरिमेंट तो कर ही रही हैं, तो मैं और एडम भी इसका हिस्सा बन जाते हैं। मैं दोनों को साथ साथ वाले सेल्स में बंद करवाऊँगी ताकि वहाँ रहकर हम एक दूसरे की मदद करें, जहाँ मेरे साथ साथ एडम को भी मुझसे प्यार हो जाए, जिसके बाद हम यहाँ से भाग जाएँ और हमेशा हँसी खुशी रह सके, क्योंकि वो जानती थी कि ये मेरा प्लान ही होगा, लेकिन एडम को सब सच लगेगा। अब तभी सर्जन के पास इनकी बॉस की कॉल आती है, जो ये डॉग वाला एक्सपेरिमेंट चला रही थी। वो कहती है कि जो कैमरा Lisa ने बंद करवाया है उसे फौरन ऑन करवाओ, यानी जहाँ एडम बंधा हुआ है, जिसके लिए Lisa दस मिनट का टाइम मांगती है, क्योंकि बॉस को सिर्फ़ ये पता था कि Lisa एडम के लिए ही इस एक्सपेरिमेंट का हिस्सा बनी हुई है। वो ये नहीं जानती थी कि अब Lisa आज़ाद होकर यहाँ आई हुई है और एडम को यहाँ अगवा करके लाया गया है। बॉस कैमरा में वो सीन देख ही नहीं पाई जब एडम ने यहाँ से भागने की कोशिश की थी, क्योंकि वो Lisa ने बंद जो करवा दिए थे। Lisa ने उस पर हमला किया और सब कुछ वो उसको नहीं पता था। और अब Lisa पेट भरकर खाना खाती है और वापस वही छोटे सेल में जाकर बन जाती है और अब उसने कैमरा भी ऑन करवा दिया था। अगले दिन जब एडम को होश आई तो वो Lisa को कहता है कि मैंने तो तुम्हें और खुद को आज़ाद करवा लिया था, फिर हम यहाँ दोबारा कैद कैसे? जिस पर Lisa कहती है कि ऐसे तो कुछ हुआ ही नहीं, हम कभी आज़ाद हुए ही नहीं थे, शायद तुमने कोई सपना देखा होगा। जिसके बाद इन्हें बिल्डिंग से बाहर ग्राउंड में छोड़ दिया गया और अब ये दोनों एक साथ आगे बढ़ने लगे, जिस बीच इनकी खूब बातें भी हुई। ये लोग जब फेंस के पास आए तो सच में यहाँ से करंट हटा लिया गया था, क्योंकि जब एडम ने फेंस पर हाथ रखा उसे कुछ नहीं हुआ। वो Lisa को कहता है कि अगर हम फेंस फलांग कर दूसरी तरफ़ जाएं तो हो सकता है कि पट्टों के सिग्नल्स वहाँ काम न करें, जिसके बाद हम आजाद हो जाएँगे, यहाँ से भाग सकेंगे। तो इसीलिए ये फेंस पर चढ़ के उस पार जाते हैं और अब ये जैसे भागने लगे पट्टे एक्टिवेट हो जाते हैं, जो अब कसने लगे, जिससे इनका गला दबने लगता है। अब जैसे तैसे एडम तो आगे बढ़ रहा था, लेकिन Lisa वहाँ गिर जाती है और क्योंकि एडम उसे अकेला नहीं छोड़ सकता था इसलिए वो वहीं उसकी मदद को रुक जाता है और अब धीरे धीरे करके उसके पास जाने लगा, यानी कि कुछ हद तक Lisa का प्लान काम कर रहा था। एडम उसके करीब होता जा रहा था। अब एडम को सजा देने के लिए सर्जन उसे एक इंजेक्शन लगा देता है, जिससे एडम को अजीब चीजें दिखना शुरू हो गई, जैसे कि सर्जन उसे एक शैतान के रूप में नजर आता है, जिससे वो काफी डर गया।
जोरों से चिल्लाने लगता है। अब सर्जन Lisa के साथ भी ऐसे ही करता है, उसे भी ये इंजेक्शन लगा देता है, जहाँ वो हमेशा की तरह सपनों में खो जाती है और इस बार खुद को अपने एक और दोस्त के साथ पाती है। उधर Lisa के डॉक्टर दोस्त देखती है कि Lisa और एडम के सेल्स के पास जो कैमरास है वो सारे बंद कर दिए गए हैं। ये देखकर उसे सर्जन पर शक हुआ कि या तो वो उन्हें कोई नशा दे रहा है या फिर उनके साथ कुछ कर रहा है, इसलिए वो गार्ड्स को लेकर उस तरफ चेक करने गई। देखती है कि Lisa और एडम ऑपरेशन रूम में है पर अजीब हालत में, जिन्हें वो वापस उनके सेल्स में छोड़कर आती है और अब उसने कैमरास भी ऑन करवा दिए थे। अब जब सर्जन वापस आया तो कैमरास को ऑन और ये देखकर काफी दंग रह गया कि Lisa और एडम अपने सेल्स में है और वो इस बारे में सवाल करने लगा। उसकी इस बात पर Lisa की दोस्त का शक यकीन में बदल गया और वो ये सब कुछ अपने बॉस को बता देती है, जो सुनकर थोड़ी ही देर में बॉस यहाँ आई और कहती है कि फिलहाल ये एक्सपेरिमेंट बंद कर दो, क्योंकि अगर किसी को कुछ हो गया या नशे की वजह से किसी की जान चली गई तो हम सब जेल में चले जाएंगे। जिसके बाद वो Lisa के पास गई और कहती है कि मुझे पता है कि खुद को और सबको नशा देने में तुम्हारा ही हाथ है। वो काफी गुस्सा करती है, कहने लगी कि अब तुम्हें ये सब बंद करना पड़ेगा, जो कहकर वो उसे एडम की फाइल मांगती है, जिस पर Lisa हंसते हुए जवाब देती है कि उसकी कोई फाइल नहीं है, बल्कि उसे तो यहाँ अगवा करके लाया गया था मेरे लिए। जो सुनकर डॉक्टर को उस पर काफी गुस्सा आया कि तुम उसकी मर्जी के खिलाफ ये सब कर रही हो और अब वो Lisa को धमकाते हुए इस एक्सपेरिमेंट को बंद करने का कहती है, वरना वो पुलिस को Lisa की रिपोर्ट कर देगी। ये सुनकर Lisa अपनी बॉस का गला पकड़ लेती है और दबाकर उसे बेहोश करके फ्रीजर रूम में बंद कर देती है। फिर वो कैमरास के जरिए सर्जन और अपने दोस्त को बताती है कि बॉस यहाँ से जा चुकी हैं। ये कहकर वो उनके पास गई बताती है कि अब हम अपना एक्सपेरिमेंट बंद करने की बजाय इसे जारी रख सकते हैं, क्योंकि बॉस यहाँ से जा चुकी हैं जो शायद ये वापस आए। यहाँ उसकी दोस्त बताती है कि एडम भी तुम्हें प्यार करने लगा है, इसलिए जल्द तुम्हारा प्लान कामयाब हो जाएगा। जो सुनकर Lisa खुश हो गई और अब उसकी दोस्त वापस उसे वहीं बांध देती है जहाँ वो पहले थी। Lisa एडम के होश में आने पर उसे कहते हैं कि हम यहाँ से आज रात भाग जाएंगे। उधर सर्जन को पता था कि Lisa ने बॉस को फ्रीजर रूम में बंद कर दिया है, इसीलिए ये उसे वहाँ जाकर चेक करता है जहाँ वो जमती जा रही थी और उसकी हालत काफी बुरी थी। वो बेचारी सर्जन से मदद मांगती है, पर ये बजाय उसकी मदद करने की उस पर भारी संदूक गिरा देता है, जिससे उसका सर कुचला गया और ऐसी उसकी दर्दनाक मौत हो जाती है। Lisa की दोस्त कब से सर्जन का पीछा कर रही थी, उसे शक था कि वो कोई गलत काम कर रहा है। उधर Lisa एडम के साथ बैठी बातें कर रही थी और उसे अपने प्यार में फंसाने की और कोशिश कर रही थी कि तभी अचानक यहाँ लाइट्स बंद हो जाती है, क्योंकि Lisa की दोस्त ने मेन स्विच बंद कर दिया था। और अब जब वो फ्रीजर रूम में गई तो वहाँ बॉस की लाश देखकर काफी डर जाती है। वो जोरों से चिल्लाने लगी क्योंकि लाश की हालत ही इतनी बुरी थी। तब भी यहाँ सर्जन आकर उसके मुंह पर हाथ रख के चुप करवा देता है, कहने लगा कि शांत हो जाओ और ये सब मैंने नहीं Lisa ने किया है। जो कहकर वो उसे भी इंजेक्शन लगाकर बेहोश कर देता है। उधर Lisa के पास पहले ही चाबियां थी जिनसे वो अपने और एडम के पट्टे के लॉक तो खोल देती है और जल्दी से यहाँ से भागने का कहती है। एडम उससे पूछता है कि तुम्हारे पास ये चाबियां कैसे आई, जिस पर Lisa उसे चुप करवा देती है और यहाँ से लेकर भागने लगी। पर उन्हें कैमरास के जरिए सर्जन देख लेता है। वो इनके गले की पट्टी फिर से लॉक करके एक्टिवेट कर देता है, जिससे वो कसने लगे और ये दोनों वहीं।
वहीं गिरकर बेहोश हो जाते हैं। जो करने के बाद सर्जन एडम और Lisa के दोस्त को एक दूसरे के आमने सामने बांध देता है। होश में आने पर एडम उसे Lisa के बारे में पूछता है कि वो कहाँ है, जिस पर वो उसे Lisa की और उन लोगों की सारी सच्चाई बता देती है कि हम यहाँ इंसानों पर जानवरों की तरह एक्सपेरिमेंट करते हैं और इसमें Lisa भी हमारे साथ मिली हुई है। वो तुम्हें पसंद करती थी, इसीलिए उसने तुम्हें भी अगवा करके इस एक्सपेरिमेंट का हिस्सा बनवाया ताकि तुम और वो यहाँ साथ रहें और तुम्हें उससे प्यार हो जाए। ये सुनकर एडम हैरत में कहता है कि क्या बोले जा रही हो, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है और मुझे इन बातों पर यकीन नहीं। जिस पर अब Lisa की दोस्तों से वो वक्त याद करवाती है जब एडम ने उन दोनों को आजाद कर लिया था, लेकिन Lisa ने उस पर प्लेट से वार करके बेहोश कर दिया था। अब ये सुनकर एडम को यकीन हो गया और अब से वो Lisa से नफरत करने लगता है। कैमरा के जरिए सब कुछ Lisa देख रही थी। वो घबरा गई क्योंकि कुछ कर नहीं सकती थी। वजह ये थी कि उसे भी सर्जन ने अलग ही बांधा हुआ था। Lisa उसे कहती है कि मुझे अभी के अभी एडम से मिलना है, पर वहाँ ले जाने से पहले सर्जन उसे एक ऐसे कमरे में लेकर गया जहाँ अलग अलग सेल्स में बहुत सारे लड़कों को बांधा गया था, जो सारे के सारे Lisa के ही दोस्त थे। तो अब यहाँ हमें पता चला कि असल में Lisa एक साइको पागल लड़की है जो लड़कों को अलग अलग नाम बदल बदल कर अपने प्यार के जाल में फंसाया करती थी और अब उसे एडम पसंद आ गया था, जिसको भी बाकी लड़कों के साथ उसने यहाँ लाकर कैद कर दिया एक्सपेरिमेंट का हिस्सा बनाने के लिए, क्योंकि वो साइको है तो कुछ भी सोच सकती है। डॉग्स वाला एक्सपेरिमेंट उसका ही प्लान था क्योंकि उसका मानना था कि इंसानों और जानवरों में कोई फर्क नहीं है। उसने अपने दोस्तों इन लड़कों को इसलिए चुना क्योंकि बाकियों को अगवा करना, अपने जाल में फंसाना उसके लिए मुश्किल था। और करी बात कि वो एडम के साथ पूरी जिंदगी के लिए रहना चाहती थी, ऐसा कुछ होने वाला नहीं था क्योंकि वो अपने दिमागी तवाज़ुन की वजह से एक लड़के के साथ नहीं रह सकती थी। अब यह सर्जन उसे कहता है कि Lisa, ये सब मैंने तुम्हारे लिए ही किया, हाँ तुम्हारे लिए, क्योंकि मैं भी तुम्हें बहुत चाहता हूँ। वो उसे यहाँ शादी के लिए पूछता है कि हम एक हो जाते हैं क्योंकि हमारी जोड़ी परफेक्ट है, हम एक दूसरे के लिए ही बने हैं, तुम भी साइको हो और मैं भी। पर क्योंकि Lisa ने उसे हमेशा अपना दोस्त ही समझा तो वो इसके लिए मना कर देती है। जिसके बाद सर्जन उसे फ्रीजर रूम में लेकर जाता है जहाँ पर बॉस की लाश थी, क्योंकि वो उसे बताना चाहता था कि देखो तुम्हारे प्यार में मैंने एक खून भी कर दिया है। जो बताने के बाद वो उसे एडम और Lisa की दोस्त के कमरे में लेकर जाता है और उसके हाथ में एक टैब दे देता है जिस पर एडम और उसकी दोस्त के नाम के बटन थे। वो कहते हैं कि तुम इन दोनों में से किसी एक को ही बचा सकते हो। अब यहाँ Lisa सोचती है कि क्या करूं, क्योंकि अब एडम को सारी सच्चाई पता चल गई थी, तो अब वो Lisa से नफरत करता था। फिर वो सोचती है कि ये सारी बातें तो मेरे दोस्त ने ही उसे बताई, इसीलिए वो अपने दोस्त वाला बटन दबा देती है उसे मारने के लिए। पर इससे उसकी दोस्त को कुछ नहीं होता, बल्कि एडम के गले का पट्टा एक्टिवेट हो गया और वहाँ लाल लाइट चलने लगी क्योंकि पट्टा कसता जा रहा था। वजह ये थी कि सर्जन ने बटन बदल दिए थे। ये देखकर Lisa सर्जन को ऐसा करने से मना करती है और ये भी कहती है कि तुम जो चाहे वो मेरे साथ कर सकते हो, जिस पर यहाँ सर्जन उसे सच बताता है कि मैं जो तुम्हारे साथ करना चाहता हूँ वो कई बार कर चुका हूँ। वो यहाँ राज खोलता है कि बेहोश होकर तुम्हें जो सपने आया करते थे वो सपने नहीं सच थे और वहाँ हकीकत में मैं होता था तुम्हारे साथ सपनों में जो कुछ भी हुआ करता था, वो सब मैं किया करता था बेहोशी की हालत में तुम्हारा फ़ायदा उठाने के लिए। और अब सर्जन एडम स्मिथ यहाँ के बाकी सभी लोगों के पट्टे एक्टिवेट कर देता है, जिससे तड़प तड़प के उन सब की मौत हो जाती है, क्योंकि सर्जन चाहता था कि मैं यहाँ से सारे सबूत मिटा दूँ और बाद में मैं और Lisa यहाँ से निकल जाए नई ज़िंदगी बसाने के लिए। पर अब यहाँ Lisa अपना ही पट्टा एक्टिवेट कर देती है अपनी जान लेने के लिए, लेकिन ये देखकर सर्जन उसका पट्टा खोल देता है। तब Lisa बेहोश होने की एक्टिंग करती है। ये देखकर सर्जन जैसे सांस लेने उसके पास आया, वो उसके चेहरे पर ही काट लेती है और अब अपने दोस्त के साथ यहाँ से भाग गई। ये दोनों अलग अलग जगह पर जाकर छुप गई, पर सर्जन ने Lisa को देख लिया था और क्योंकि अब उस पर गुस्सा था इसलिए वो उसे रॉड से करंट लगाकर मारने की कोशिश करता है, लेकिन Lisa उसे टांग मारकर यहाँ से भाग जाती है। वो एक कमरे में आकर छुप गई, पर तभी यहाँ सर्जन भी आ गया जो उसे पकड़ लेता है। वो उसका गला दबाने लगा जान से मारने के लिए, पर यहाँ Lisa की दोस्त भी छुपी हुई थी। वो उसके चेहरे पर एक हथियार से हमला कर देती है, जिससे वो जख्मी होकर वहीं बेहोश हो जाता है। उसे जब होश आई तो Lisa उसके गले में पट्टा बाँध देती है और उसे एक्टिवेट करके बड़ी बेरहमी से उसकी जान ले लेती है। अब यह Lisa की दोस्त को लग रहा था कि सब ठीक हो गया, पर उसी हथियार से Lisa अपने दोस्त के चेहरे पर भी वार करती है, क्योंकि उसे अपना बदला लेना था कि उसने एडम को सब कुछ सच क्यों बताया। वो यहाँ कोई सबूत भी नहीं छोड़ना चाहती थी, जिसके बाद वो अपना हुलिया अपने दोस्त जैसा बना लेती है, यानी कि उसका चश्मा लगा लेती है, उसके कपड़े पहन लेती है और ऐसे ही बाहर निकल गई, क्योंकि बाहर उसके दोस्त को कोई नहीं जानता था और उसने इस पूरी जगह को भी आग लगा दी थी। जिसके बाद Lisa अपने पागलपन में यहाँ से आगे बढ़ती रही। उसके चेहरे पर एक शैतानी मुस्कुराहट थी और अब वो ऐसी पता नहीं और कितने लोगों को बर्बाद करेगी अपने पागलपन में और एक्सपेरिमेंट्स कर करके। और इसी के साथ ये फ़िल्म इधर ही खत्म हो जाती है।